नमस्कार दोस्तोway आपका PharmaRox के यूटूब एजियो कहसे चनल में आज के यूटू लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे Alprax टैबलेट के बारे में तो हम जानेंगे ये दिडिकेसंस के बारे में डिटेल में और cover करेंगे अलग-अलग points जैसे कि सबसे पहले हम सिखेंगे कि ये medications के बारे में basic जानेंगे हम फिर second हम सिखने वाले कि उसका manufacture कौन है, use क्या है, dose उसके price वगरे क्या रहेगी working में लेकि ये दवाई काम कैसे कर दी है mechanism of action उसके समझेंगे sad effects cover करेंगे, warnings क्या है pregnancy category क्या है, contraindications और drug-drug interactions को detail में सिखेंगे Alpreg 0.5 medicine के बारे में तो ऐसे समझेंगे आपको detail में सिखना है, बहुत सारी दवाईों के बारे में बीमारियों के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं pharma rocks के बुपर, तो ये course को join करने के लिए आपको हमें सिर्फ whatsapp करना है, या फिर हमारी mobile application को download करनी है link आपको description box के अंदर मिल जाएगा, तब आदे हैं topic pure समझते है, Alpreg 0.5 mg tablet के बारे में तो सबसे फ़ले उसका basic हम cover करते हैं, तो basic में सबसे पहले आपको जानना ये जरूरी है कि ये medication का drug class क्या है तो ये ऐसे class का medication है कि जिसकों anti-anxiety drug कहते हैं और उसके अंदर special ये benzodiazepine class का anti-anxiety drug है उसके पास sedative and hypnotic actions भी present है और salt content के हम बात करें तो Alprazolam उसके अंदर present है और strength की हम बात करें तो 0.5 mg जितना medication ये दवा के अंदर present होता है तो ये जो Alprazolam जो है उसका brand name है और salt content जैसे मैंने आपको बताया वो है Alprazolam तो यहापे हम उसके label की study एच्छे से कर लेते हैं तो label में आप देखो कि ये जो tablet का type है वो है uncoated tablet महला कि tablet के उपर कोई भी प्रकार का coating जो ये वो नहीं किया गया है tablet का color जो ये येलो होगा because उसके अंदर sunset येलो करके color येड किया गया है salt content Indian pharmacopeya के according to 0.5 mg है Alprazolam storage की हम बात करें तो 30 degree आप उससे कम temperature पे आपको उससे store करना है और light and moisture से ये दवा को जो वो protect करनी है अब आगे जानते हैं उसके manufacture के बारे तो torrent pharmaceutical जो उसके manufacture है और torrent pharma के बारे में मैं आपको बता दू तो ये एक Indian multinational pharmaceutical company है कि जिसका headquarters जो इंडिया में आहमदाबाद में हैं गुजरात के अंदर आगे जानते हैं ये medications के use के बारे हैं कि कौन से अलग-अलग use रहते हैं उसके तो सबसे पहले जो anxiety जो होती है उसके इलाज में ये दवा को use किया जाता है तो anxiety क्या है वह आप यहाँ पे सबसे पहले समझे तो anxiety को हम simple terms में कहते हैं चिंता होना कि आपको चिंता होती है, गब्रा आठ होती है को डर वगेरा है आपकी life के अंदर या फिर कोई ऐसा काफी ज़्यदा tension है तो उसको कम करने के लिए दवा को जो प्रिस्क्राइब किया ज़ता है second condition हम देखे तो fear यानि कि आपको डर लगता है कि आपके आसपास कुछ ऐसी घटना बन भी रही है या फिर नहीं बन रही है तो भी आपको जो वो डर लगता है तो उसको ठीक करने के लिए उसको प्रिस्क्राइब किया ज़ता है तिसरी condition हम देखे जो sleep disorders होते है मुलें कि आपको निंद नहीं आती अनिदरा की condition है या फिर medical terms में हम कहे तो insomnia का problem loss of sleep की या पर आप देखो कि चार बज़े है फिर भी इनको जो निंद नहीं आ रही है तो ये जो problem है उसको हम sleep disorders कहेते कि आपको निंद नहीं आती अच्छे से रात को लेट तक जब जाकते है तो उसको भी ठीक करने के लिए ये दवा को prescribe किया जाता है फिर आगे condition हम देखे थे जो panic disorder से कमलाब कि आपको panic attacks आते है फिर आप अचानक से panic हो जाते है आपके mood swings वगरा होते है mood अचानक से change हो जाता है फिर अचानक से आप जो हसने लगते है या फिर अचानक से आपको रोना आ जाता है या फिर काफी समय तक आप रोते रहते हैं तो इसको हम panic attacks कहते काई बार stress काफी जाद आप मैसूस करते है anxiety फिल करते तो ऐसे condition को भी ये medication ठीक करती है फिर काफी जाद आप nervous हो जाते है या फिर sadness आ जाती है life के अंदर तो उसको भी ठीक करने के लिए ये medication को दी जाती है कि काफी जो है पेशन अचानक से nervous हो जादा है nervousness उसके अंदर देखने को मिलती है तो कि जिसको simple हम कहते हो आप उदास हो जाते है काफी जादा moods change हो जाने के करन तो ये problem भी solve कर दी ये दवाई फिर आपकी life में काफी जादा stress है बहुत जादा stress है आपकी life के अंदर किसी भी तरह का वो stress है तो उसको भी कम करने के लिए ये दवा को जेवो दी जाती है anxiety जो है main उसी के या सब अलग-अलग symptoms होते है तो उसको ये दवा जेवो ठीक कर दी है अब बात करते हैं उसके dose के बारे में तो उसका ideal जो dose देखे तो वो रहता है 0.25 से लेकर 1 mg जितना दिन में 3 बार patient ले सकता है मतलब कि आप tablet के तौर पर समझे तो एक tablet दिन में 2 बार या फिर 3 बार जेवो patient ले सकता है और अगर किसी को panic attacks आ रहा है काफी ज़्यादा तो ऐसे cases में 6 mg पर जितना dose भी उसको दिया जाता है पर ये होगा maximum dose इससे ज़्यादा dose जो यूज नहीं करना जाए बिकर उसके करना side effects काफी ज़्यादा बढ़ जाती है अब बात करते हैं 500 points की उससे पहले हम समझ लेते हैं कि maximum dose आपको कभ यूज करना है तो सिर्फ और सिर्फ panic disorder से किसी को तो ही उसका maximum dose यूज करने है वनना समझे कि आप नींद वागरा के लिए यूज कर रहे हैं तो 0.25 से 1 mg जितना dose जो ही वो इन अप रहता है प्राइस की हम बात करें तो एक tablet की जो प्राइस है अराउंड 4 रूपीस के आसपास पढ़ती है बिकोज जब यह पूरा blister पर्चेस करते हैं 15 टाबलेट का तो उसकी प्राइस जो अराउंड 60 रूपीस के आसपास होती है तो काफी affordable price हम कही सकते है पिर अब उसके working के बारे में समझते हैं तो यह दवाई काम कैसे करती है तो यह क्या करते हैं कि हमारे mind के अंदर कुछ chemicals होते है और इसमें से एक chemical है वो है अगेरा था, anxiety वगेरा थी डर था, वो सब यह chemical के मातरा बढ़ने के करण जो वो काफी कम हो जादे और आप काफी relax फिल करते है happy फिल करते और जो चिंदा और गबराठ है वो आपकी कम हो जादी है तो mechanism में यह है कि यह medication जो क्या करते है कि जो GABA receptors होते हैं हमारे brain के अंदर उनके साथ जो खासकर bind होती है और वहाँ पे जो GABA mediator synaptic inhibition होता है उसको increase करता है sorry increase करता है कि जिससे GABA की जो effect है वो बढ़ जाती है diagramatically समझे के तो आपको काफी easily समझ में आएगा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि specially जो GABA receptor होते है उनसे यह हमारी medication जो बाइंड हो जाती है कि जो banjo diageping glass के medication है और वो क्या करती है GABA की effect को जो है increase करने में जो है मदद करता है कि जिससे काफी आप relax फिल करते हैं अब आगे बात करते हैं उसके side effects की तो यह medication के जो है वो काफी ज़्यादा side effects है इसलिए proper medical supervision में ही उसको use करने चाहिए और proper prescription के साथ ही उसको जो बेचा जाता है जब भी retail में बेचा जाता है तो बिकास उसके कुछ side effects यहाँ पर हम discuss करने वाले है तो जो red color किया गया है या फिर मैं अभी जो highlight कर रहा हूँ वो side effects जो काफी ज़्यादा serious रहते है जैसे कि अगर यह medication आपको suit नहीं होती तो आपकी आखे जो यलो भीस हो सकती है मनलब कि आखों में पिला अपन जो वो देखने को मिल सकता है फिर seizures आ सकते है weakness आजा सकती है और coordination के problems आ सकते है मनलब कि आपको चलने में दिक्कत आ सकते है या फिर आप जो वो proper balance नहीं बना सकते है अपना ऐसा कुछ problem हो सकते है फिर skin के ओपर severe rashes जो वो develop हो सकते है गर यह दवाई आपको suit नहीं करते है या फिर कोई allergic reactions हो जाते है इसके करण फिर कई बार memory related problems होते है कुछ लोगों को confusion जैसा फिल करते है या फिर hallucinations जैसे side effects जो वो develop करती है यह दवाई फिर कुछ minor side effects देखे तो dry mouth जैसा फिल होते है कि जब यह दवाई खाते है तो आपको ऐसा फिल होता है कि आपके mouth के इंदर saliva बहुत कम बन रही है और उसके करण आपको dryness जैसा फिल होता है फिर कुछ cases में salivation होने लगता है मलब कि कुछ cases में saliva ज्यादा बनती है या फिर कुछ cases में dry mouth जैसा आप फिल करते हैं फिर drowsiness जैसा हो सकता है lightheadedness जैसा हो सकता है डीजीनेस जैसे आप फिल करते हैं, irritability हो सकती है, फिर weight change जैसे problem भी ये medication के कारण हो सकते हैं, और stomach related problem मलब कि जो gastrointestinal tract related, जो side effects होते हैं, वो भी ये दवा जो हो कर सकती हैं, तो खास आपको धियान ये रखना है कि proper आपके doctor या फिर pharmacist के सला के according to ही, ये medication को जो हो use करें, और कोई भी side effect होती है, तो दुरत उनको contact करके आप दवाई जो हो change करवा सकते हैं, next अब बात करने उसके warnings के भी, कौनसे condition में ये दवा को नहीं करने, तो सबसे पहले ऐसे condition कि patient के अंदर जो हो obesity देखने को मिल रहे हैं, या फिर patient जो हो overweight है, कि जब हम उसका body mass index निकलते हैं, औ prescribe ना करें, drug abuse मनलब कि drug addict जो होते हैं, उनको भी ये दवा नहीं दीनी चाहिए, फिर जो depression के जो patient है, या फिर glucoma के जो patient होते हैं, उनको भी ये दवा नहीं दी जाती हैं, फिर asthma में भी ये warning है, कि आपको asthma है, तो ये दवा use ना करें, liver problem है आपको, kidney related कोई problem है, weakness है आपके body के इंदर, या फिर आप टॉबे को smoking करते हैं, तो उन लोगों को गलती से भी ये दवा नहीं दीनी चाहिए, अब बात करते हैं, pregnancy के दोरान की, तो pregnancy category ये medications की D है, तो risk रहते हैं, fetus जो develop हो रहता है, तो pregnancy में उसको कभी भी use ना करें, फिर आगे बात करनी हैं, हमें contraindications की, क कौन से condition में आप उसको use ना करें, तो pregnancy period जो होता है, उस दरन ये दवा को use ना करें, second breastfeeding period में भी आप उसको use ना करें, अगर किसी को liver disease है, या फिर उसको kidneys disease है, या फिर patient obesity वाला है, तो उसको भी ये दवा को prescribe नहीं करनी चाहिए, वो गलती से भी ये दवा को use ना करें, फि इनके lungs जो काफी weak हो चुके है, sleep apnea के patient है, या फिर alcohol intoxication या फिर alcohol poisoning के patient है, उनको भी ये दवा जो वो नहीं देनी चाहिए, अब आखरी point जो में समझना है, वो है drug-drug interactions, ये काफी जरूरी point है, इसको आपको skip नहीं करना चाहिए, because कौन सी दवायों के साथ इसको combination में नहीं तो सबसे पहले आप देखें तो नियाफा-zodon करके जो drug आती है, उसके साथ उसको use ना करें, फिर second fluox amine है, fluoxatin है, morphine है, coding है और dihydrocoding जैसी drugs के साथ combination ना करें, फिर दूसरे कुछ दवायों हम देखें, तो बूप्रे नॉर्फिन करके जो दवायों आती है, उसको साथ भी यूज़ ना करें, chlorphenidine है, diphenhydramine है, promethazine है, antifungals दवायों है, oral contraceptives वगरा है, उसके अलाव आप देखो तो erythromycin जैसे antibiotic है, cimetidine या फिर ranitidine जैसे दवायों के जो acidity को काम करने के लिए हम यूज़ करते हैं, पैप्टिक अलसर में यूज़ होने वाली जो दवायों ह psychotics जो दवायों होती है, कि especially जो mental disorders के लिए जो दवायों यूज़ होती है, कि जिनके dose काफी ज़्यदा होते है, तो उनके साथ ये medication को यूज़ ना करें, वरना side effects और ज़्यदा बढ़ सकती है, फिर alcohol के साथ भी यूज़ नहीं करने चाहिए, फिर कोई भी alcoholic syrup से अगर आप ले रहें, तो उसके साथ कभी भी combination में ये medication को यूज़ ना करें, तो ऐसी समझे कि आपको detail में सिखना है, बहुत सारी दवायों के बारे में, बीमारयों के बारे में तो आप medicine course को जोइन कर सकते हैं, फार्मा रोक्स के आप उपर, तो ये course को जोइन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, या फिर हमारी mobile application को आप download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.